Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? आई होप अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood इंडस्ट्री की कुछ और दिलचस्प स्टोरीज लेकर आई हूँ। आई होप आपको पसंद आए। राज कपूर ने लता मंगेशकर को दिया था सत्यम शिवम सुंदरम की रूपा बनने का ऑफर। ऐसा था स्वर, स्वर कोकिला का रिएक्शन। राज कपूर की cult classic film Satyam Shivam Sundaram में jeenat aman ने रूपा का किरदार निभाया था, लेकिन उनसे पहले ये रोल स्वर कोकिला लता मंगेशकर को ऑफर किया गया था। साल 1978 में जब राज कपूर की फिल्म सत्यम शिवम सुंदरम रिलीज हुई थी तब बवाल मच गया था। लोग इस फिल्म का विरोध कर रहे थे, लेकिन धीरे धीरे ये कल्ट क्लासिक फिल्म बन गई और इस फिल्म में jeenat aman ने रूपा का किरदार निभाया था। हालांकि ये बा, बात बहुत कम लोग जानते हैं कि jeenat aman से पहले ये रोल स्वर कोकिला लता मंगेशकर को ऑफर किया गया था। तो चलिए बताते हैं कि इस पर क्या रिएक्शन दिया गया था। पत्रकार वीर सांघवी ने अपनी किताब में लता मंगेशकर से जुड़ा ये किस्सा शेयर किया। उनके मुताबिक लता मंगेशकर को फिल्म की कहानी बहुत पसंद आई थी। उन्होंने ये फिल्म करने का मन भी बना लिया था, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि उन्होंने ये फिल्म करने से इनकार कर दिया। वीर सांघवी के मुताबिक राज कपूर ने लता मंगेशकर से फिल्म के बारे में बात करने के बाद एक इंटरव्यू भी दिया था। इस इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि आप एक पत्थर ले लीजिए और वो पत्थर तब तक ही पत्थर रहेगा जब तक उस पर आप कोई धार्मिक निशान ना बना लें। जैसे ही आप उस पत्थर पर धार्मिक निशान बनाएंगे तो वो भगवान बन जाएगा। इसी तरह जब आप एक मधुर आवाज़ सुनते हैं तो उसके दीवाने हो जाते हैं, लेकिन जब आपको पता चलता है कि उस मधुर आवाज़ के पीछे एक बदसूरत लड़की है तो राज कपूर चुप हो गए। वह समझ गए कि उन्होंने कुछ गलत बोल दिया है। उन्होंने बहुत कोशिश की कि वो इस इंटरव्यू को पब्लिश होने से किसी तरीके से रोक सके। हालांकि ऐसा नहीं हुआ। ये इंटरव्यू पब्लिश हुआ और लता मंगेशकर तक पहुंचा। उन्होंने राज कपूर का इंटरव्यू पढ़ने के बाद फिल्म करने से इनकार कर दिया और इसके बाद jeenat aman को कास्ट किया गया था और उन्होंने इस रोल को अमर बना दिया। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.